गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से डेली वन लाइनर्स की फॉर्म में करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड कराते हैं और वीकेंड पर पूरे वीक का फ्री पीडीएफ क्वेश्चन आंसर के साथ मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। पिछले हफ्ते का पीडीएफ 18 से 23 सितंबर का आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से करंट अफेयर्स चर्चा में है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नया वर्ल्ड रिकॉर्ड इसमें बन गया है। तो बर्लिन में मैराथन हुई थी एक, इसमें इथियोपिया की धाविका है टाइगिस्ट अस्सेफा, इन्होंने नया वर्ल्ड रिकॉर्ड इसमें कायम किया है। इससे पूर्व इनकी ही एक हमवतन थी, यानी इथियोपिया की ही एक धाविका थी ब्रिगिड कोसगई, ठीक है, ब्रिगिड कोसगई। तो ब्रिगिड कोसगई का जो रिकॉर्ड था उसे इन्होंने 2 मिनट 11 सेकंड से हरा दिया है, ठीक है। तो ये नया वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने मैराथन में कायम किया है टाइगिस्ट अस्सेफा ने, तो इनका नाम याद रखिएगा, इथियोपिया की है। कहां पर हुई थी? बर्लिन में। अगला, भारतीय सेना की एक टुकड़ी आतंकवाद से मुकाबले पर आसियान रक्षा मंत्रियों की बैठक प्लस विशेषज्ञ कार्य समूह में भाग लेने के लिए रूस की यात्रा पर रवाना हुई है। तो भारतीय सेना की एक कंटिजेंट रूस में गई है। और यहाँ पर देखिए एक एक्सरसाइज होने वाला है, उसका नाम क्या है? एफटीएक्स के नाम से उसको जाना जाता है। एफटीएक्स यानी फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज। तो counter terrorism field training exercise 2023 के नाम से जाने जाने वाला यह महत्वपूर्ण कार्यक्रम 25 से 30 सितंबर तक होने वाला है। तो आपका फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज ये याद रखिएगा, कहां पर? रशिया में। सेंको गोल्ड्स एंड डायमंड्स ने मेटावर्स पर, जो कि एक फेसबुक का प्लेटफॉर्म है या फेसबुक की पेरेंट कंपनी है, सभी को पता होगा मेटा, ठीक है, मेटावर्स का ही जो प्लेटफॉर्म है उस पर सेंको गोल्ड एंड डायमंड्स ने भारत का पहला वर्चुअल ज्वेलरी शोरूम लॉन्च किया है, जिसे सेंकोवर्स का नाम दिया गया है। तो सेंको गोल्ड से आप याद रख सकते हैं, सेंको से और मेटावर्स से मिलकर बना है सेंकोवर्स, और भारत का पहला वर्चुअल ज्वेलरी शोरूम है। फ्री फ्रॉम फूड दुबई कार्यक्रम Dubai hotel and conference centre में संपन्न हुआ। तो आपसे सीधे पूछ सकता है फ्री फ्रॉम फूड जो हाल ही में कार्यक्रम है कहां पर हुआ है, तो ये दुबई में आयोजित किया गया है। ये भी देखिए काफी इंपॉर्टेंट है। पुरातत्वविदों ने जाम्बिया और तंजानिया की सीमा के पास दुनिया की सबसे पुरानी ज्ञात लकड़ी की संरचना की खोज की है। तो अभी तक जो हमें लकड़ी के स्ट्रक्चर जितने भी मिले हैं उसमें सबसे पुराना है ये, और कहां पर मिला है? जाम्बिया और तंजानिया की सीमा के पास। ये मैंने कल कम्युनिटी में क्विज भी डाला था।
बात करें अगर जाम्बिया की, जाम्बिया की जो राजधानी है वो क्या है? वो है आपकी लुसाका, ठीक है। और तंजानिया की तो सबको पता ही होगा, डोडोमा, ठीक है, डोडोमा इसकी कैपिटल है। आगे चलते हैं। सू रेडफर्न इंग्लैंड और वेल्स में पुरुषों के प्रथम श्रेणी क्रिकेट में अंपायर के रूप में खड़ी होने वाली पहली महिला बन गई हैं। तो पुरुषों का जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट मैच होता है उसमें अंपायर के रूप में पहली महिला कौन बनी है? सू रेडफर्न। विश्व नदी दिवस हर साल चौथे रविवार को मनाया जाता है, सितंबर के चौथे रविवार को, माफ कीजिए, सितंबर का जो फोर्थ संडे आता है उसमें ये मनाया जाता है। एक देखिए डेथ हुई है, वो थोड़ी सी चर्चा में है। इटली के पूर्व राष्ट्रपति जियोर्जियो नेपोलिटानो का अट्ठानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो आपसे सीधे पूछ सकता है कि हाल ही में जियोर्जियो नेपोलिटानो का निधन हुआ है, वो कौन से देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो इटली के पूर्व राष्ट्रपति थे। ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट है। कोल वेटलैंड्स उच्च मूल्य वाली जैव विविधता यानी बहुत ज्यादा बायोडायवर्सिटी यहाँ पर मिलती है, का एक अंतरराष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण रामसार साइट है। तो कोल जो आर्द्रभूमि है ये एक रामसार साइट भी है। एक विदेशी आक्रामक प्रजाति कैबोम्बा फुरकुटा के खतरे का सामना कर रही है। तो देखिए इनको बोला जाता है इन्वेजिव स्पेशीज, ठीक है, जो बाहर की प्रजातियां होती हैं और लोकल स्पेशीज को खराब करने लगती हैं, जो आपकी स्थानीय प्रजातियां होती हैं उनको ये खराब करने लगती हैं। तो इसकी वजह से देखिए एक पिंक कलर की पूरी लेयर इसके ऊपर बनती जा रही है वेटलैंड के ऊपर, जिसकी वजह से इसको काफी खतरा हो रहा है। मैंने नीचे देखिए फोटो भी लगाया है, ठीक है। इसको पिंक ब्लूम के नाम से भी जाना जाता है, पिंक ब्लूम। तो आपसे सीधे अगर पूछे कि हाल ही में पिंक ब्लूम का सामना कौन सा वेटलैंड कर रहा है, तो केरल राज्य में स्थित कोल वेटलैंड्स। और केरल का देखिए सबसे बड़ा खारा आर्द्र उष्णकटिबंधीय आर्द्र भूमि पारिस्थितिकी तंत्र यानी वेटलैंड इकोसिस्टम है, तो केरल में है, इसको याद रखिएगा। इसके अलावा केरल में देखिए कुछ और रामसार साइट भी हैं। एक तो आपकी अष्टमुडी लेक है, ठीक है, अष्टमुडी लेक है। एक आपकी षष्टम कोट्टा है, षष्टम कोट्टा। एक आपकी क्या है, वेम्बनाद, ठीक है। ये सारे आपके कुछ केरल के अन्य रामसार साइट है। रामसार की अगर बात करें, रामसार जो कन्वेंशन है 1971 में ईरान का एक शहर है रामसार, वहां पर यह साइन किया गया था, उसी के नाम पर इसका नाम रामसार कन्वेंशन है। इसके तहत अलग-अलग देशों में रामसार साइट्स की घोषणा की जाती है जो इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस यानी अंतर्राष्ट्रीय महत्व के होते हैं। भारत में वर्तमान में टोटल 75 रामसार साइट है। सबसे ज्यादा रामसार साइट तमिलनाडु में है, उसके बाद उत्तर प्रदेश का नंबर है जिसमें 10 रामसार साइट है। आगे चलते हैं, ये भी काफी कल चर्चा में रहा। न्यू जर्सी के रॉबिन्सविले टाउनशिप में स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन 8 अक्टूबर 2023 को होने वाला है, जो दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर बन जाएगा। देखिए सबसे बड़ा अगर हिंदू मंदिर की बात करें तो वो है आपके कंबोडिया के अंगकोर वाट में। उसके बाद देखिए होने वाला ये सबसे बड़ा मंदिर है और कहां पर बन रहा है, अमेरिका के न्यू जर्सी के रॉबिन्सविले टाउनशिप में। नाम क्या है, स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर। भारत के बाहर निर्मित यह स्मारकीय मंदिर कंबोडिया के राजसी अंगकोर वाट के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा हिंदू मंदिर बनने की ओर अग्रसर है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस ने भार्गव दास गुप्ता के अपने पद से इस्तीफे के बाद, तो एमडी और सीईओ के रूप से भार्गव दास गुप्ता जी ने इस्तीफा दे दिया था, उनकी जगह संजीव मंत्री जी को कंपनी का नया मैनेजिंग डायरेक्टर यानी एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? संजीव मंत्री जी। आवास और शहरी मंत्रालय द्वारा आयोजित इंडिया स्मार्ट सिटीज कॉन्क्लेव, तो देखिए ministry of housing and urban affairs India smart cities conclave कर रही है और जो भारत का इस समय सबसे अच्छा शहर माना जा रहा है मध्य प्रदेश का इंदौर, वहां पर एक ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर है, वहां पर ये आपका लॉन्च किया जाएगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश अभी चर्चा में क्यों था? मध्य प्रदेश के ओंकारेश्वर में 108 फीट ऊंची आदिगुरु शंकराचार्य जी के बाल स्वरूप की प्रतिमा का अनावरण किया गया था। मध्य प्रदेश से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई थी। मध्य प्रदेश का ही एक डिस्ट्रिक्ट है शहडोल डिस्ट्रिक्ट, वहां का एक गांव है लालपुर गांव, वहां से राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन उसकी जो उद्घाटन है वो नरेंद्र मोदी जी ने किया था, याद रखिएगा, शहडोल डिस्ट्रिक्ट के लालपुर गांव से। जो हमने टारगेट रखा है एनीमिया उन्मूलन मिशन का, कब का रखा है? 2047 का, इसको याद रखिए, ये पूछ सकता है आपसे, ठीक है। एनीमिया आपको पता है जो लौह तत्व होते हैं, आयरन वगैरह होता है, उसकी कमी से ज्यादा महिलाओं में ये पाया जाता है। इसके अलावा मध्य प्रदेश में नरेंद्र मोदी जी ने फाउंडेशन स्टोन आधारशिला रखी थी किसकी? शिरोमणि गुरुदेव श्री रविदास जी के मेमोरियल की, इसको भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। रविदास जी का मेमोरियल मध्य प्रदेश में ही नरेंद्र मोदी जी ने उसकी आधारशिला रखी है। हाल ही में इंडोनेशिया के पूर्वी जावा प्रांत में, तो जावा और सुमात्रा दो आइलैंड आपने देखे होंगे इंडोनेशिया में, वहां के पूर्वी जावा जो प्रांत है उसमें माउंट सेमेरू ज्वालामुखी फट गया। तो माउंट सेमेरू ज्वालामुखी कहां पर है? इंडोनेशिया में है। ये सारे आपके सरकम पैसिफिक जो बेल्ट है जहां पर सबसे ज्यादा ज्वालामुखी हमें मिलते हैं उसी बेल्ट में ये पड़ता है और यह जावा द्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है। अगर बात करें, इससे पहले मैंने कल एक और डाला था जो अभी फटा है, ताल वोल्केनो, ठीक है। ताल वोल्केनो आपका कहां पर है? ताल वोल्केनो आपका फिलीपींस में स्थित है। यहां पर देखिए क्या हुआ था, ताल वोल्केनो बहुत बड़ा वोल्केनो नहीं है, बहुत छोटा वोल्केनो है फिलीपींस का, लेकिन यहां से निकलने वाली सल्फर डाइऑक्साइड गैस के कारण वहां के आसपास के क्षेत्रों में रहने वाले 45 बच्चे बीमार पड़ गए और उनकी त्वचा में भी काफी इंफेक्शन हो गया। तो ताल वोल्केनो या ताल ज्वालामुखी भी याद रखिएगा, ये फिलीपींस में स्थित है। भारत की अगर बात करें तो भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी का नाम क्या है? बैरन द्वीप, ठीक है, बैरन आइलैंड, ठीक है। 1991 के बाद से इसमें कोई भी विस्फोट अभी तक तो नहीं हुआ है और ये कहां पर है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है।
देखिए फतेहपुर सीकरी थोड़ा सा चर्चा में क्यों है, मैंने इसलिए डाल दिया है। यहाँ पर एक विदेशी टूरिस्ट गए थे घूमने, तो जो आपकी वुडन रेलिंग होती है, एक लकड़ी की रेलिंग वहां पर बनी हुई थी, ये उस पर थोड़ा टिक कर खड़े हुए तो वो रेलिंग टूट गई और वहां से पांचवी मंजिल से ही नीचे गिर गए और इनकी वहां पर मृत्यु हो गई। तो ये थोड़ा फतेहपुर सीकरी अभी चर्चा में है। यह मुख्य रूप से लाल बलुआ पत्थर से बना शहर है जो उत्तर प्रदेश के आगरा से सैंतीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। मोस्टली मुगल आर्किटेक्चर आप देखेंगे रेड सैंडस्टोन का या लाल बलुआ पत्थर का और मार्बल का सबसे ज्यादा यूज मुगल आर्किटेक्चर में देखने के लिए मिलता है। इसकी स्थापना पंद्रह सौ उनहत्तर में महान मुगल सम्राट अकबर ने की थी, तो सबसे पहले यही याद रखना है। और पंद्रह सौ इकहत्तर से पंद्रह सौ पचासी तक फतेहपुर सीकरी मुगल साम्राज्य की राजधानी था। उसके बाद देखिए थोड़ा वाटर की शॉर्टेज हो गई, पानी की कमी के कारण फतेहपुर सीकरी से राजधानी को दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया था। फतेहपुर सीकरी की अपर्याप्त जल आपूर्ति के कारण पंद्रह सौ छियासी में राज, मुगल राजधानी को दिल्ली स्थानांतरित कर दिया गया था। तो आपसे यह भी देखिए पूछ सकता है कि फतेहपुर सीकरी से दिल्ली राजधानी कब स्थानांतरित की गई थी? पंद्रह सौ छियासी में। किस कारण? पानी की समस्या के कारण। उन्नीस सौ छियासी में इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में नामित किया गया था। इसके अलावा दो अभी नई हमारी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट आई है, कौन सी? एक तो आई है शांति निकेतन, ठीक है, शांति निकेतन जो कि पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसी के अंदर आपका रविंद्रनाथ टैगोर जी द्वारा स्थापित विश्व भारती यूनिवर्सिटी भी है। दूसरा अभी आया है आपका होयसाल, होयसाल टेम्पल ग्रुप्स। तो होयसाल के जो मंदिर हैं ये आपके कर्नाटक में स्थित है, ठीक है, जो कर्नाटक का बेलूर हेलविडू वाला एरिया है वहां पर ये आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो ये दो नई साइट अभी यूनेस्को में शामिल हुई हैं। इसके बाद भारत में जो यूनेस्को की साइट्स है उनकी संख्या बढ़कर हो गई है बयालीस। तो भारत में वर्तमान में बयालीस वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। इसमें देखिए कुछ इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स शामिल हैं इस पूरे फतेहपुर सीकरी वाले एरिया में। एक है जामा मस्जिद, इसके अलावा बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अकबर ने बुलंद दरवाजे का निर्माण अपनी गुजरात विजय की याद में किया था, इसको हमें याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर दीवाने आम है, दीवाने खास है और पंच महल है, ठीक है। इसी के जो पांचवी बिल्डिंग थी या सबसे टॉप का जो फ्लोर था वहां से गिरकर अभी एक टूरिस्ट की मौत हो गई है, तो ये काफी इसलिए चर्चा में था। आगे चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन का उद्घाटन किया है। तो अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन कहां पर हो रहा है? नई दिल्ली में हो रहा है। किसने इनॉग्रेट किया? नरेंद्र मोदी जी ने। और इसकी थीम क्या है? न्याय वितरण प्रणाली में उभरती चुनौतियां, यानी emerging challenges in the field of justice distribution system. ये देखिए यूपी की न्यूज है थोड़ी सी। उत्तर प्रदेश सरकार ने सचिवालय के कार्यों में तेजी लाने और फाइलों का त्वरित और पारदर्शी निपटान सुनिश्चित करने के लिए एक अधिकारी डेस्क प्रणाली यानी ऑफिसर डेस्क सिस्टम की शुरुआत की है। तो आपसे सीधे पूछ सकता है कि फाइलों का जल्दी निपटारा करने के लिए कौन से राज्य ने ऑफिसर डेस्क सिस्टम लॉन्च किया है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने।
उत्तर प्रदेश में भी और काफी चर्चा में क्या, वाराणसी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनने जा रहा है। नरेंद्र मोदी जी ने इसकी आधारशिला रख दी है और इससे कहीं ना कहीं जो स्पोर्ट्स वगैरह है वो भी प्रमोट होंगे और राजस्व की प्राप्ति भी राज्य को होगी। तो और ये शिवजी की थीम पर बनाया जा रहा है, ठीक है। त्रिशूल वगैरह, डमरू वगैरह के वहां पर जो आपने फोटोज वगैरह देखे होंगे अभी, जो प्रोटोटाइप है उसमें शिवजी की थीम पर इसे बनाया जाएगा। अफ्रीकी संघ अफ्रीकी देशों को दी जाने वाली अनुचित रेटिंग के बारे में देखिए, आपको पता है मोस्टली जो अफ्रीकी देश हैं वो ज़्यादातर लो इनकम कंट्रीज में आते हैं, बहुत गरीब देश हैं। तो और जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है जैसे इकरा है, अलबलब, बड़ी बड़ी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं, वो इसको बहुत अच्छी रेटिंग नहीं देती, जिसकी वजह से देश में इन्वेस्टमेंट जो है वो प्रभावित होता है। क्योंकि अगर रेटिंग अच्छी नहीं होती तो जो आपका फाइनेंशियल एजेंसीज होती हैं वो इतना ज़्यादा लोन वगैरह प्रोवाइड करना पसंद नहीं करती। तो इसके लिए इन्होंने क्या कहा, इन्होंने अपनी खुद की एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी डेवलप करने की बात की है। तो इसने अपनी चिंताओं के जवाब में अगले साल एक नई अफ्रीकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी लॉन्च करने की योजना ये बना रहा है। तो देखिए याद रखिएगा, अफ्रीकन यूनियन वैसे भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि अभी जी ट्वेंटी जो में जो भारत की अध्यक्षता में मीटिंग हुई थी उसमें अफ्रीकी यूनियन को या अफ्रीकन यूनियन को मेंबरशिप जी ट्वेंटी की दे दी गई है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आईसीसी ने 5 अक्टूबर से शुरू होने वाले पुरुष क्रिकेट विश्व कप के लिए आधिकारिक एंथम जारी कर दिया है, यानी एक सॉन्ग लॉन्च कर दिया है। और सॉन्ग का नाम क्या है? दिल जश्न बोले। इसमें बॉलीवुड सुपरस्टार रणवीर सिंह जी और अन्य लोकप्रिय सोशल मीडिया प्रभावशाली लोग शामिल हैं। तो एंथम का नाम याद रखिएगा, दिल जश्न बोले। युवा भारतीय पहलवान अंतिम पंघाल ने सर्बिया के बेलग्रेड में विश्व चैंपियनशिप में महिलाओं के तिरपन किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता है। इसके अलावा एक स्पोर्ट्स कल और चर्चा में रहा क्रिकेट में, ठीक है, जो एशियन गेम्स चल रहे हैं आपके 19वें एशियाई खेल चल रहे हैं हांगझू चाइना में, वहां पर महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में श्रीलंका को हराकर गोल्ड मेडल जीता है। अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, इंग्लिश में बोला जाता है इंटरनेशनल साइन लैंग्वेजेस डे, हर साल 23 सितंबर को मनाया जाता है। और इस बार इसकी थीम क्या रही? एक ऐसी दुनिया जहां हर जगह बधिर लोग कहीं भी हस्ताक्षर कर सकते हैं। तो a world where deaf people everywhere can sign anywhere, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा देखते हैं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज उत्तर प्रदेश में, ये कल की न्यूज है, माफ कीजिए, कल इन्होंने उत्तर प्रदेश का जो हिंडन एयरबेस है गाजियाबाद में स्थित है, वहां पर भारतीय वायुसेना के अड्डे पर भारत ड्रोन शक्ति 2023 का उद्घाटन करेंगे। तो कल ये उद्घाटन इन्होंने कर दिया। भारतीय वायुसेना और ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया कार्यक्रम का संयुक्त रूप से आयोजन कर रहे हैं। इसके अलावा देखिए कल एक सी नाइन्टी फाइव विमान है उसको भी इंडक्ट कर लिया गया है। रक्षा मंत्री औपचारिक रूप से सी दो सौ पचानवे ट्रांसपोर्ट व्हीकल जो परिवहन विमान है को भारतीय वायुसेना में शामिल करेंगे। इसे मेक इन इंडिया पहल को बढ़ावा मिलेगा। तो राजनाथ सिंह जी ने इसको इंडक्ट कल किया है।
विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने न्यूयॉर्क में उच्च स्तरीय संयुक्त राष्ट्र महासभा सत्र के अवसर पर मैक्सिको, बोस्निया और हर्जेगोविना और आर्मेनिया के अपने समकक्षों के साथ अलग अलग द्विपक्षीय बैठकें की। तो देखिए इसलिए मैंने डाल दिया है, आपसे राजधानी वगैरह बहुत पूछता रहता है। तो मैक्सिको की जो कैपिटल है वो है मैक्सिको सिटी। बात करें आर्मेनिया की तो आर्मेनिया की कैपिटल है येरावन। बात करें अगर बोस्निया और हर्जेगोविना, इसकी जो राजधानी है वो है साराजेवो। ये तीनों कैपिटल आप जरूर याद रखिएगा। मैक्सिको की आपसे करेंसी भी पूछ लेता है तो करेंसी है इसकी पीसो, मैक्सिकन पीसो इसको बोला जाता है। भारतीय सेना और अमेरिका की सेना का वार्षिक युद्ध अभ्यास, ठीक है, इसको युद्ध अभ्यास के नाम से ही जाना जाता है। एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास किसके बीच में होता है? इंडिया और अमेरिका के बीच में। ये कल से अमेरिका के अलास्का में शुरू होने वाला है। इसके अलावा देखिए हालिया कुछ जो एक्सरसाइज चर्चा में रही, भारतीय नौसेना और फ्रांसीसी नौसेना के बीच में अरब सागर में क्या करा गया है? वरुण एक्सरसाइज की गई है, जो इसका इक्कीसवां संस्करण था। भारतीय नौसेना और रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के बीच ऑस इंडेक्स यानी ऑस्ट्रेलिया इंडिया एक्सरसाइज तेईस का पांचवा संस्करण सिडनी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया। America, Saudi Arab, Greece, Qatar और भारत के बीच अभ्यास ब्राइट स्टार 2023, तो काहिरा एयरबेस कहां पर? मिस्र में। भारतीय नौसेना और रॉयल सऊदी नौसेना, इसमें रेड सागर में आपका या लाल सागर में सऊदी अरब के बीच में एक एक्सरसाइज की गई है, नाम क्या है? पासेज एक्सरसाइज, और इसमें किसने भाग लिया है भारत की तरफ से? आईएनएस चेन्नई ने। मालाबार बहुपक्षीय अभ्यास का सत्ताईसवां संस्करण कहां पर हुआ? सिडनी ऑस्ट्रेलिया में हुआ। चीन और यूएई के बीच में पहला, देखिए ये पहला ट्रेनिंग एक्सरसाइज है इन दोनों के बीच में, चीन और यूएई के बीच में, नाम क्या है? पहला फॉल्कन शील्ड 2023 अभ्यास, ये चीन के जिनजियांग वाले एरिया में हुआ। इसके अलावा देखिए नेटो अब तक का सबसे बड़ा एक अभ्यास करने जा रहा है, नाम क्या है? स्टेडफास्ट डिफेंडर, ठीक है, स्टेडफास्ट डिफेंडर इसका नाम है। ये अब तक का सबसे बड़ा अभ्यास है क्योंकि नेटो में वैसे भी कंट्रीज काफी हैं। बात करें नेटो की तो नेटो का हेडक्वार्टर कहां पर है? ब्रसेल्स, बेल्जियम, ठीक है। नेटो का भी लेटेस्ट मेंबर कौन बना था? फिनलैंड बना था। फिनलैंड की राजधानी क्या है? हेलसिंकी है, ठीक है। तो यही देखिए सारे फैक्ट्स अभी चर्चा में थे। स्टेडफास्ट डिफेंडर ये नाम याद रखिएगा, नेटो के द्वारा किया जाने वाला अब तक का सबसे बड़ा ये बहुपक्षीय अभ्यास है, ठीक है। तो यही सारे हमारे करंट अफेयर्स आज चर्चा में थे। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.